Hey guys welcome back to my channel Prachi K arts जहाँ पर मैं यानी कि प्राची बनाती हूँ arts craft and DIY related videos. So जैसा कि आज का वीडियो का टाइटल है कि मैंने अपने साढ़े चार से पाँच घंटों की मेहनत को साढ़े चार मिनट में दिखाने की कोशिश की है और इस वीडियो को प्लीज़ आप एंड तक देखना क्योंकि जो रिज़ल्ट बन के आया था वो बहुत ही सुंदर है। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ एक madhubani आर्ट जो मैंने बहुत दिनों से नहीं बनाया था और you know हमेशा चैनल पे कुछ ना कुछ नया करते रहना चाहिए, इसलिए मैंने सोचा कि आज मैं एक बहुत ही सिंपल येट बहुत ही सुंदर सी madhubani आर्ट बनाने का ट्राई करती हूँ। सो, जैसे कि स्क्रीन पे आप देख चुके हैं कि मैंने पहले सबसे पहले बॉर्डर्स बना लिए और मैं सबसे पहले पेंसिल से ही ड्रॉ करती हूँ ताकि अगर कोई भी मिस्टेक हो जाए तो मैं उसे सही कर सकूँ। और उसके बाद मैंने बीच में एक बड़ा सा सर्कल बनाया है और जैसे कि madhubani आर्ट की स्पेशलिटी होती है कि हर चीज़ को हमें डबल बॉर्डर से ही बनाना चाहिए जिससे उसकी क्लैरिटी बहुत सुंदर दिखती है और स्पेशली madhubani आर्ट में तो हम हर चीज़ का डबल लाइनिंग करते ही हैं। अब मैंने बॉर्डर में बहुत ही सुंदर से फ्लावर्स बना दिए हैं और बीच में जो मैंने सर्कल बनाया था वहाँ पे मैंने एक फ़िश बना दी है और फ़िश की जो टेल है वहाँ से मैंने बहुत ही सुंदर से लीव्स बना दिए हैं। और अब मैं फाइनल टच दे रही हूँ फ़िश को, जो बहुत ही छोटी छोटी सी डिटेल्स हैं वो मैं फ़िश में फिल कर रही हूँ। और जो ऑथेंटिक madhubani आर्ट होता है ना वो हैंडमेड पेपर या फिर कपड़े पे बनाया जाता है। इसके लिए वहाँ पर ना इंक का यूज़ करते हैं या फिर लिक्विड कलर्स का यूज़ करते हैं। लेकिन यहाँ पे मैं पेन का यूज़ करती हूँ और कलर फिल करने के लिए ब्रश पेन का यूज़ करती हूँ क्योंकि मेरे पास ना हैंड पे हैंडमेड पेपर नहीं है और क्लोथ पे भी मैंने अभी जो पेंटिंग की थी वो भी मेरे पास कुर्ती को मुझे नया लुक देना था इसलिए मैंने किया था। अदरवाइज़ कपड़े पे मुझे स्पेशली कपड़े लाने होंगे मार्केट से जिस पे मुझे पेंट करना है। तो अभी मेरे पास जो अवेलेबल है वो है ड्राइंग पेपर। तो इसलिए मैंने ड्राइंग पेपर पर सिंपल जो कलर्स उस पर यूज़ हो सकते हैं उसके अकॉर्डिंग किया है। इसलिए मैं अब ये नहीं बोल सकती कि बहुत ही ऑथेंटिक madhubani ड्राइंग बना रही हूँ। हाँ, बट थोड़ा सा चेंज करके अपने अकॉर्डिंग मुझे जैसा पसंद है मैंने वैसे बनाने का ट्राई किया है। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं कि अब मैंने कलर फिल करना स्टार्ट कर दिया है क्योंकि जो भी मुझे ड्राइंग बनानी थी वो मेरी कंप्लीट हो चुकी है। फ़िश बना ली है, उसमें डिटेलिंग कर दी है, उसके बाद में बॉर्डर्स बना ली है, उसमें भी डिटेलिंग कर दी है। मुझे जो चारों कॉर्नर में डिज़ाइन बनानी थी वो भी मैंने बना ली है और अब मैं फाइनली डॉम्स के ब्रश पेन यूज़ करके इसमें कलर फिल करना स्टार्ट कर रही हूँ। madhubani आर्ट में बहुत ही आ, कहना चाहिए कि देसी कलर्स का यूज़ होता है, you know like orange, red, green, yellow ऐसे बहुत ही ब्राइट कलर्स का यूज़ होता है क्योंकि पहले जब हम madhubani आर्ट लोग जो बनाते थे वो जनरली दीवारों पर बनाते थे घरों की और वहाँ पे पेंट करने के लिए उनके पास में जो कलर्स होते थे वो नेचुरल कलर्स अवेलेबल होते थे तो उनकी हेल्प से ही बनाते थे। अब आज हमारे पास बहुत सारे कलर्स होते हैं, बहुत सारे शेड्स में होते हैं, इसलिए हम अलग अलग शेड्स में बनाते हैं। लेकिन जो बेसिक जो ओरिजिनल madhubani आर्ट होता है वहाँ पे बहुत ही एक्चुअली बहुत ही देसी कलर्स यूज़ होते हैं। अब यहाँ पे जब मैं कलर्स फिल कर रही थी तो यहाँ पे मैंने एक बहुत अच्छा ध्यान रखा था कि ऐसा नहीं किया कि अगर मैंने बॉर्डर उठाई तो मैं पूरा बॉर्डर को ही पहले फिल करूँगी, क्योंकि क्या होता है जब हम ब्रश पेन से कलर करते हैं ना, तो जैसे मैंने अगर फ्लावर में हर पेटल में अलग अलग कलर सेलेक्ट किया है करने के लिए, तो फिर वहाँ प्रॉब्लम होगा कि वो दोनों कलर आपस में मिक्स हो सकते हैं अगर वो अच्छे से ड्राई नहीं हुए हैं। इसलिए मैंने पहले आराम से थोड़ी थोड़ी अलग अलग स्पेसेस में कलर किए, जिससे एक कलर को अच्छे से ड्राई होने का टाइम मिल सके और ओवरलैपिंग कहीं पे भी ना हो, जिससे जो मेरी ड्राइंग बनेगी वो बहुत ही साफ़ सुथरी बनेगी और कहीं भी कुछ भी मेसी नहीं होगा। सो, अब ऑलमोस्ट सब कुछ फिल हो चुका है और अब मैं एकदम बारीक डिटेलिंग दे रही हूँ, जिससे मैं जहाँ पे भी खाली जगह दिख रही है ना, वहाँ मैंने सोचा कि अब फिलिंग करना स्टार्ट करना चाहिए। तो जो बैकग्राउंड बचा हुआ था वहाँ पे मैंने डार्क ब्लू कलर किया और सबसे पहले मैंने सोचा कि ब्लैक कलर से इसमें डिज़ाइन बनाती हूँ, लेकिन ब्लैक कलर से डिज़ाइन बनाने के बाद मुझे ऐसा लगा कि नहीं, ये कुछ अच्छा नहीं दिख रहा है, डार्क पे डार्क मुझे पसंद नहीं आ रहा था, इसलिए मैंने उसको थोड़े से में ही रोक करके और फिर वाइट पेन से करना स्टार्ट किया। तो बहुत डिफ़िकल्ट नहीं हुआ, बट टाइम टेकिंग है, ये बात सही है। सो, मेरा madhubani आर्ट बनकर तैयार हो चुका है। आपको ये देखने में कैसा लगा प्लीज़ मुझे कमेंट सेक्शन में बताना। Thanks for watching.